प्रश्न तीन, उस घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसकी विमाएं निम्नलिखित हैं। तो प्रश्न तीन का पहला, तो घनाभ घनाभ तो घनाभ की लंबाई बराबर कितना दिया हुआ है, दस सेंटीमीटर। तो लंबाई को एल से लिखते हैं, ठीक है। तो एल बराबर कितना दिया हुआ है, दस सेंटीमीटर, ठीक है। लंबाई कितना दिया हुआ है, दस सेंटीमीटर। चौड़ाई, तो घनाभ की चौड़ाई, तो चौड़ाई और लंबाई देखिए इस तरह से संक्षेप में लिखते हैं, लंबाई को इस तरह से संक्षेप में और चौड़ाई को इस तरह से संक्षेप में। तो चौड़ाई को बी से लिखते हैं, ठीक है। बी मतलब होता है ब्रेथ, तो ब्रेथ को बी से, यानी ब्रेथ मतलब होता है चौड़ाई, तो बी से लिखते हैं, ठीक है, इंग्लिश में। तो चौड़ाई यानी बी बराबर कितना दिया हुआ है, आठ सेंटीमीटर। घनाभ की ऊंचाई, ऊंचाई बराबर, ऊंचाई को एच से लिखते हैं, ठीक है, हाइट, हाइट मतलब ऊंचाई, तो एच से लिखते हैं। तो एच बराबर कितना दिया हुआ है, पाँच सेंटीमीटर। तो लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दिया हुआ है घनाभ का, हमें निकालना है पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है, तो देखिए, तो पृष्ठीय पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर होता है दो गुना L B plus B H plus L H, ये होता है। तो एल बी मतलब लंबाई गुना चौड़ाई जोड़ बी एच मतलब चौड़ाई गुना ऊंचाई जोड़ एल एच मतलब लंबाई गुना ऊंचाई। तो देखिए एल क्या है, लंबाई, बी है चौड़ाई, एच है ऊंचाई, ठीक है। तो एल बी यानी लंबाई गुना चौड़ाई हुआ, एल बी मतलब गुना में है, दोनों साथ में लिखा हुआ है तो गुना में हुआ। तो लंबाई गुना चौड़ाई जोड़ चौड़ाई गुना ऊंचाई, एच मतलब ऊंचाई, तो चौड़ाई गुना ऊंचाई, बी है, बी एच मतलब हो गया चौड़ाई गुना ऊंचाई जोड़ एल एच यानी लंबाई गुना ऊंचाई।
तो इसको लिख लेंगे आप, दो गुना एल कितना है दस, देखिए एल कितना है दस, तो दस गुना आठ जोड़ बी, चौड़ाई आठ है तो आठ गुना पाँच जोड़ दस गुना पाँच, तो लंबाई एल बी यानी लंबाई गुना चौड़ाई, तो दस गुना आठ बी एच यानी चौड़ाई गुना ऊंचाई, तो चौड़ाई आठ सेंटीमीटर है तो आठ गुना पाँच एल एच यानी लंबाई है दस और ऊंचाई है पाँच, तो दस गुना पाँच, सब सेंटीमीटर में है, सब सेंटीमीटर में है, तो लिख लेंगे यहाँ पे क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल हमेशा वर्ग सेंटीमीटर में होता है, यानी वर्ग में होता है, चाहे सेंटीमीटर में रहे चाहे मीटर में रहे चाहे कुछ में भी रहे, वर्ग में ही होगा। क्योंकि देखिए सेंटीमीटर गुना सेंटीमीटर ये दोनों सेंटीमीटर में है, लंबाई चौड़ाई, तो सेंटीमीटर गुना सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर, ये दोनों भी वर्ग सेंटीमीटर वर्ग सेंटीमीटर, तो वर्ग सेंटीमीटर जोड़ वर्ग सेंटीमीटर जोड़ वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग सेंटीमीटर में ही आएगा, ठीक है। अब इसको हल कर देंगे तो दो गुना दस अठी अस्सी जोड़ आठ पचे चालीस जोड़ दस पचे पचास वर्ग सेंटीमीटर, तो दो गुना, अब इन तीनों को जोड़ेंगे क्योंकि कोष्टक में है तो इन तीनों को पहले जोड़ेंगे, तो शून्य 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 पाँच चार नौ नौ आठ सत्रह, तो दो गुना एक सौ सत्तर वर्ग सेंटीमीटर यानी कितना आ गया सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह दूनी चौंतीस और एक शून्य है तो तीन सौ चालीस वर्ग सेंटीमीटर। तो इस तरह प्रश्न तीन का पहला हल कर लेंगे। प्रश्न तीन का दूसरा, तो लिखेंगे घनाभ की लंबाई बराबर, घनाभ की लंबाई बराबर दिया हुआ है पच्चीस सेंटीमीटर, तो लंबाई को एल से लिखते हैं, तो एल बराबर कितना दिया हुआ है पच्चीस सेंटीमीटर। एल मतलब लेंथ, लेंथ मतलब होता है लंबाई, तो एल से लिखते हैं, ठीक है, लंबाई को। तो एल बराबर कितना दिया हुआ है पच्चीस सेंटीमीटर, कोमा देंगे। घनाभ की चौड़ाई, तो चौड़ाई को बी से, तो बी बराबर बी से क्या होता है ब्रेथ, ब्रेथ मतलब होता है चौड़ाई, तो बी बराबर है शून्य दशमलव पाँच मीटर, शून्य दशमलव पाँच मीटर। तो देखिए शून्य दशमलव पाँच मीटर को पहले सेंटीमीटर में बदल लेंगे, तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, तो शून्य दशमलव पाँच मीटर में यानी पाँच बटा दस गुना सौ सेंटीमीटर हो जाएगा। एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, तो शून्य दशमलव पाँच मीटर में शून्य दशमलव पाँच गुना सौ, सौ से गुना कर देंगे तो शून्य दशमलव पाँच को पाँच बटा दस क्यों लिखेंगे, क्योंकि देखिए दशमलव हटाएंगे तो दशमलव के बाद एक अंक है, तो बटा में एक पे एक शून्य हो जाएगा, तो पाँच बटा दस लिख लेंगे। एक शून्य से एक शून्य कट गया, यानी कितना आ गया पाँच गुना दस यानी पचास सेंटीमीटर। तो घनाभ की चौड़ाई पचास सेंटीमीटर, ठीक है, शून्य दशमलव पाँच मीटर बराबर क्या हो जाएगा पचास सेंटीमीटर। अब घनाभ की ऊंचाई, ऊंचाई यानी एच, एच बराबर कितना दिया हुआ है, तो ऊंचाई दिया हुआ है पंद्रह सेंटीमीटर, कितना दिया हुआ है पंद्रह सेंटीमीटर। तो तीनों सेंटीमीटर में हो गया। देखिए ये भी सेंटीमीटर में यानी ब्रेथ यानी चौड़ाई भी सेंटीमीटर में, ऊंचाई भी सेंटीमीटर में और लंबाई भी सेंटीमीटर में। अब इसका हम पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालेंगे, तो लिखेंगे पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर दो गुना L B plus B H plus L H. तो देखिए एल बी यानी लंबाई गुना चौड़ाई, बी एच यानी ऊंचाई गुना ये चौड़ाई गुना ऊंचाई, एल एच मतलब लंबाई गुना ऊंचाई। तो एल बी, एल मतलब क्या होता है लंबाई, बी मतलब चौड़ाई, ठीक है, एच मतलब ऊंचाई। तो उसी तरह लिख लेंगे, तो दो गुना एल बी, एल कितना है पच्चीस, तो पच्चीस गुना बी कितना आया है, बी पचास सेंटीमीटर लाए हैं, शून्य दशमलव पाँच मीटर बराबर कितना होगा पचास सेंटीमीटर, तो पच्चीस गुना पचास जोड़ बी एच यानी पचास गुना एच कितना है पंद्रह जोड़ एल कितना है पच्चीस, एच कितना है पंद्रह, इस तरह लिख लेंगे, सब सेंटीमीटर में है, क्या सब सेंटीमीटर में है। तो पृष्ठीय क्षेत्रफल रहे चाहे कोई भी क्षेत्रफल रहे, वर्ग में ही होता है, यानी वर्ग सेंटीमीटर में। तो सेंटीमीटर में है इसलिए वर्ग सेंटीमीटर लिख रहे हैं यहाँ पे। अगर मीटर में रहता तो वर्ग मीटर लिखते हैं। तो सेंटीमीटर का घात दो देंगे क्योंकि क्षेत्रफल हमेशा वर्ग में ही आता है। तो देखिए सबको गुना कर देते हैं, तो पच्चीस गुना पचास, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, यानी एक हज़ार दो सौ पचास हो जाएगा। पच्चीस गुना पचास जोड़ पचास गुना पंद्रह, पंद्रह पचे पचहत्तर, यानी सात सौ पचास जोड़ पच्चीस गुना पंद्रह, पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, हाथ में रहा बारह, पच्चीस गुना एक पच्चीस, पच्चीस और बारह तो पच्चीस दस पैंतीस दो सैंतीस, यानी तीन सौ पचहत्तर वर्ग सेंटीमीटर में आएगा। ठीक है, अब सबको जोड़ देंगे तो शून्य शून्य पाँच पाँच, सात पाँच बारह, बारह पाँच सत्रह, हाथ में रहा एक, तीन एक चार, सात चार ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, हाथ में रहा एक, एक एक दो, यानी दो गुना दो हज़ार तीन सौ पचहत्तर वर्ग सेंटीमीटर। अब इसको गुना कर देते हैं तो पाँच दूनी दस, सात दूनी चौदह, एक पंद्रह, तीन दूनी छः, एक सात, दो दूनी चार, चार हज़ार सात सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर हो जाएगा इसका उत्तर, यानी पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, चार हज़ार सात सौ पचास वर्ग सेंटीमीटर। तो इस तरह इसको हल करेंगे। प्रश्न तीन का तीन, तो लिखेंगे घनाभ, घनाभ की लंबाई बराबर, यानी लंबाई को एल से लिखते हैं, तो एल बराबर कितना दिया हुआ है, आठ मीटर। घनाभ की चौड़ाई बराबर बी, चौड़ाई को बी से लिखते हैं, तो चौड़ाई कितना दिया हुआ है, छः मीटर।
घनाभ की ऊंचाई यानी एच, ऊंचाई को एच से लिखते हैं, तो एच बराबर दिया हुआ है तीन मीटर, ठीक है। तो लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दिया हुआ है घनाभ का। हमें निकालना है पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है दो गुना एल बी जोड़ बी एच जोड़ एल एच, यानी एल बी मतलब लंबाई गुना चौड़ाई, बी एच मतलब चौड़ाई गुना ऊंचाई और एल एच मतलब लंबाई गुना ऊंचाई। तो इसको अब लिख लेते हैं। तो देखिए दो गुना एल, एल कितना है आठ, आठ मीटर है, ब्रेथ यानी चौड़ाई कितना है बी छः जोड़ बी कितना है छः गुना एच है तीन जोड़ एल यानी लंबाई कितना है आठ, एच यानी ऊंचाई है तीन। सब मीटर में है इसलिए क्षेत्रफल कोई भी क्षेत्रफल रहे वर्ग में ही आता है यानी वर्ग मीटर। तो इसको अब गुना कर देते हैं। तो दो गुना आठ छः अड़तालीस जोड़ छः तिया अठारह जोड़ आठ तिया चौबीस वर्ग मीटर। तो दो गुना अब सब जोड़ देंगे, आठ चार बारह, बारह आठ बीस, हाथ में रहा दो, दो दो चार एक पाँच, पाँच चार नौ, नब्बे आएगा। तो तीनों को जोड़ने पे कितना आ गया नब्बे, नब्बे दूना एक सौ अस्सी, नब्बे दूना एक सौ अस्सी, माफ़ कीजिए हम मीटर होगा, वर्ग मीटर। तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना आएगा एक सौ अस्सी वर्ग मीटर। तो इस तरह इसको हल करेंगे।